जून आते ही आपातकाल की चर्चा राजनीतिक गलियारे में होने लगती है और इस बार भी है। बात करने के लिए प्रोफेसर rakesh sinha जी हैं, राज्यसभा सदस्य और संघ विचारक। राकेश जी, आपातकाल आप लोग भूल नहीं पाते हैं इसको।
देखिए, वास्तव में स्वतंत्र भारत के इतिहास में एक ऐसी घटना है जिसमें पहली बार भारत के संविधान को न सिर्फ निरस्त किया गया बल्कि संविधानेतर चीज़ों को देश पर थोपा गया। पूरा देश कैद खाना हो गया था। अभिव्यक्ति के नाम पर सरकार के द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति रह गई थी और राजनीतिक कार्यकर्ता जेल में ठूस दिए गए थे। ऐसी परिस्थिति में भी लोगों ने उस पुरुषार्थ का प्रदर्शन किया जिसने साबित कर दिया कि भारत के लोग 1930 के दशक के जर्मनी और इटली के लोगों से भिन्न हैं। जहां दूसरी जगहों पर तानाशाह ने वहां के जनता को दबाया और उनकी मौत के बाद जनता को मुक्ति मिली, भारत के लोगों ने अपनी आंतरिक ताकत से लोकतंत्र के प्रति ऐतिहासिक प्रतिबद्धता के कारण तानाशाह को पराजित करके लोकशाही स्थापित किया। इसलिए सिर्फ यह एक घटना मात्र नहीं है, यह उस प्रक्रिया को, उस प्रवृत्ति को, उस मानसिकता को दिखाता है जिस प्रक्रिया, प्रवृत्ति और मानसिकता के तहत लोग अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता छीनते हैं, लोगों की आज़ादी छीनते हैं और वैकल्पिक आवाज़ को दबाते हैं। इसलिए भारत के आज जो वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, वे उसी आपातकाल के संघर्ष की उपज हैं और दे, और देश के जो देश का जो राजनीतिक नेतृत्व आज है उसमें अधिकांश लोग मीसा के तहत आपातकाल में जेल गए थे। इसलिए यह लोकतंत्र बनाम तानाशाह की जो लड़ाई थी वह सभी संदर्भों में लोगों को जानना, समझना, उसको याद करना चाहिए।
जब भी स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन की बात आती है तो Congress की तरफ से कहा जाता है कि आखिर संघियों ने किया ही क्या। आपातकाल का जब डेट आता है तो Congress विरोध की राजनीति करने वाले या संघ परिवार Congress को आईना दिखाता है, लेकिन Congress की तरफ से कभी इस पे कुछ बोला गया, आपको याद है?
देखिए, Congress पार्टी ने लुक छिपकर कहा कि आपातकाल गलत था, लेकिन स्पष्ट शब्दों में आपातकाल की जो प्रणेता थी श्रीमती इंदिरा गांधी और उनके जो कैबिनेट के सदस्य थे, उनके साथ लोग थे, उनकी आलोचना करना, उस घटना की निंदा करना, उससे अपने आप को अलग करने के लिए एक राजनीतिक प्रस्ताव पारित करना, Congress ने ऐसा कभी नहीं किया। यदि Congress आत्मालोचन करती और एक राजनीतिक प्रस्ताव के द्वारा Congress वर्किंग कमेटी 1975 में थोपे गए आपातकाल की आलोचना करके और उस नेतृत्व को कटघरे में खड़ा करती तो मानते Congress में परिवर्तन आया। वास्तव में Congress के आरंभ से ही यह अंतर्निहित रही है Congress में कि वह वैकल्पिक आवाज़ को और व्यक्ति की स्वतंत्रता को पसंद नहीं करती है। आज़ादी से पहले तिलक जैसे नेताओं को रास्ता दिखाया गया, सुभाष चंद्र बोस को जीते हुए Congress के अध्यक्ष को त्रिपुरी Congress में हटने के लिए बाध्य किया गया।
आज़ादी के बाद पुरुषोत्तम दास टंडन को 1950 में जीते हुए कांग्रेस के अध्यक्ष को हटा दिया गया। तो जो प्रवृत्ति और जो मानसिकता कांग्रेस में रही, उसी की परिणति 1975 में इंदिरा गांधी के रूप में हुआ।
सर, अगर कांग्रेस पार्टी इस पर खेद व्यक्त कर दे, आपने कहा अगर प्रस्ताव भी पारित कर दे, तो क्या आप मानते हैं कि ये कलंक धुल जाएगा?
देखिए, कर्मकांड और प्रतिबद्धता में अंतर होता है। कर्मकांड के तहत तो कांग्रेस पार्टी बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन मैंने कहा कांग्रेस की मूल पिंड में ही व्यक्ति की स्वतंत्रता और जन सरोकार का विरोध अंतर्निहित है। कांग्रेस अपने आप को अलग नहीं कर सकती है। कांग्रेस के स्थापना काल से उसका इतिहास देख लीजिए और सोनिया गांधी और राहुल गांधी तक का इतिहास का आप एक स्वरूप देख लीजिए, उसमें हमेशा ही वैकल्पिक आवाज़ को दबाने की कोशिश होती रही है और जब भी ये सत्ता में आते हैं तो एक राष्ट्र के ऊपर किसी न किसी रूप से एक ऐसी बात थोपते हैं जो संविधान के प्रतिकूल होता है।
लेकिन अब तो कांग्रेस पार्टी और जो जितने भी उनके नेता हैं मोदी सरकार पर आरोप लगा रहे हैं कि ये तो हिटलर शाही कर रहे हैं, तानाशाही कर रहे हैं, लोकतंत्र का गला घोट दे रहे हैं।
उनका आरोप ही साबित करता है कि देश में व्यक्ति की आज़ादी कितनी है। और कांग्रेस पार्टी जो कहती है उसके लिए मुझे अब जवाब देने की जरूरत नहीं है, उनके प्रश्न में ही उनका उत्तर छिपा हुआ है। यह बात बोलने की ताकत, साहस 1975 के दशक में नहीं था। आज टेलीविज़न चैनल पर आकर प्रधानमंत्री मोदी को घृणित शब्दों का प्रयोग करते हुए, अमर्यादित भाषा का उपयोग करते हुए और ऐसी भावभंगिमा का उपयोग करते हुए जो लोकतंत्र में स्वीकार्य नहीं है, आप आलोचना करते हैं और फिर कहते हैं व्यक्ति की आज़ादी नहीं है। ये विरोधाभास समझने की भी ताकत यदि कांग्रेस के नेताओं में नहीं है तो मैं उन्हें बता दूं, देश की 130 करोड़ जनता ऐसे विरोधाभास को समझती है, जानती है, लोगों के चरित्र से सुपरिचित है।
एक अंतिम सवाल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी बड़ी भूमिका रही थी आपातकाल के दौरान।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक बहुत महती भूमिका निभाई थी और आपातकाल के दौरान न सिर्फ संघर्ष किया, जेल गए, सत्याग्रह किया, सत्याग्रह का नेतृत्व किया, लोगों को प्रेरित किया। और इसलिए मैंने कहा देश के शीर्ष पर एक ऐसे व्यक्ति बैठे हुए हैं जिन्होंने संविधान को बचाने के लिए, लोकतंत्र को पुनर्स्थापित करने के लिए, जनता के हितों को पुनः देश के सत्ता के केंद्र में लाने के लिए संघर्ष किया था। इसलिए भी आज लोकतंत्र की भावना मजबूत है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सभी आलोचनाओं को सिरोधार्य करते हैं। जहाँ तक कि जब विपक्ष के नेता राहुल गांधी कहते हैं प्रधानमंत्री को लाठी लगेगी, तो उसे भी वे सहज रूप से स्वीकार करते हुए कहते हैं कि मैं सूर्य नमस्कार बढ़ा दूंगा। यह दिखाता है कि लोकतंत्र के प्रति प्रतिबद्धता और हिंसा तंत्र के प्रति प्रतिबद्धता किन लोगों में किस रूप में है।
बहुत धन्यवाद बात करने के लिए। वीडियो जयराम यादव के साथ विकास चंद्र, News Nation, दिल्ली।